next question question says four condensers each of capacity four microfarad are connected as shown in the figure हमें दिया है VP minus VQ वो है पनरा वोल्ट और हमें बताना है the energy stored in the system is और अपने चार option है now सवाल सिंपल है यहाँ पे कुछ concepts अपने clear होएंगे so यह आपका एक capacitor ऐसे लगा है उसके बाद आपका एक capacitor ऐसे है और एक ऐसे है और उसके बाद एक ऐसे यह सारे चार microfarad के capacitors है और यह वाला point P है यह वाला point Q है हमें दिया हुआ है VP minus VQ जो potential difference है वो अपने को दिया हुआ है और देट इस 15 वोल्ट तो हमें बताना है कि इस पूरे सिस्टम में energy कित्ती स्टोड है simple सवाल है यहां पर हम यूज करेंगे energy will be equal to half C equivalent multiplied by delta V का square delta V इनके across potential difference होएगा तो हमें delta V पता है 15 वोल्ट है C equivalent निकालने की जर्वत है नौ यह दो capacitor है चार और चार यह आपके लगे हुए पैलल में तो चार और चार मिलाकर 8 हो जाएंगे तो आपका जो system मना वो हो गया यह चार और दूसरा यह 8 और तीसरा यह चार इसका जब हम C equivalent निकालने लगेंगे तो यह आएगा 1 by C equivalent उसको ऐसे लिख लेते हैं will be equal to 1 by 4 plus 1 by 8 plus 1 by 4 इसका LCM लेंगे तो LCM 8 आएगा यह होएगा 2 plus 1 plus 2 यानि की 5 by 8 नौ यह जो value है यह है आपके 1 by C equivalent की तो इसका मतलब यह हो गया कि आपका जो C equivalent आएगा वो हो गया 8 by 5 इसका reciprocal उल्टाओ करके 8 by 5 आजाएगा तो अपने जो energy बनेगी energy उसको आप लिखेंगे half C equivalent आएगा आपका 8 by 5 multiplied by 10 to the power minus 6 because यह microfarad में है multiplied by V का square यानि की 15 multiplied by 15 अच्छा यह जो अपना answer आएगा यह आएगा जूल में अभी तक सारी units अपनी SI में है अब गर हम चार option पर ध्यान देंगे चार option हमारे ergs में दिये हुए तो इसको ergs में convert करने के लिए हम इसको 10 to the power 7 और कर देंगे अब यह जो value है यह आपकी ergs में convert हो जाएगे इसको जब हम calculate करेंगे सो एक 5 इससे कट जाएगा यहां 3 बचेगा यह 2 यह करके 4 तो यह बचा 15 into 3 45 45 into 4 180 multiplied by 10 to the power 6 यह है और यह इधर है तो 10 to the power तो इतने ergs आगा answer आपका 1800 ergs so based on this हम क्या सकते हैं कि option number b 1800 ergs would be the right answer